स्वागत करता हूं दोस्तों आपके अपने चैनल Kumar Printer पे। दोस्तों आज मैं आपको एच पी एक हज़ार पाँच या फिर जो भी सिमिलर मॉडल के प्रिंटर हैं छोटे बड़े, उसमें जो पिकअप असेंबली की प्रॉब्लम आती है, कट कट करके पेपर नहीं उठाता है और रुक जाता है, फिर लोड पे प्लेन ए फोर करके जो एरर आता है उसके लिए, या फिर मल्टी पेपर्स पिकअप करता है उसके लिए, इसका मैं परमानेंट सॉल्यूशन आपको देने वाला हूँ। ये प्रॉब्लम कब आती है, जैसे मान लीजिए आपका प्रिंटर एक लाख कॉपी के आसपास अगर पहुँच जाता है तो ये प्रॉब्लम आती है। ये देखिए मैंने एक जुगाड़ लगाया था, इसमें पेपर फोल्ड करके लगाया था, हालांकि ये भी चल रहा था, लेकिन ये थोड़ा परमानेंट नहीं है, टेम्परेरी बेस पे है, कुछ दिन के बाद ये दिक्कत आ जाएगी। होता क्या है दोस्तों, थोड़ा सा ना जो ये साफ्ट लगा हुआ है जिसके नीचे मैंने पेपर लगाया था, वो क्या होता है कि घिस जाता है, तो गियर जो है ना, जो ड्राइव करता है रोलर को, यूनिट को, जो पूरा साफ्ट रहता है पिकअप रोलर वाला जिसमें रबड़ लगता है आगे से, उसको है ना टच नहीं होता है, और जिसकी वजह से ना रोटेट नहीं कर पाता है। तो रोटेट नहीं कर पाएगा तो रोलर नहीं चलेगा, रोलर नहीं चलेगा तो फिर पेपर कहाँ से उठाएगा, तो प्रॉब्लम ये होती है। तो इसमें मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। इसका एक और तरीका है कि आप ये पार्ट चेंज कर दीजिए कंप्लीट। पार्ट चेंज करने जाएंगे, अगर ओरिजिनल आप लेंगे तो मान लीजिए कम से बहुत महंगा पड़ जाएगा आपको। आ, मैं उसमें वीडियो में बताना नहीं चाहता कितना आएगा, लेकिन आप लोग खुद समझ जाइए। तो इसका देखिए मेन एक इसके यहाँ पे स्क्रू है, एक इसके ऊपर है, और एक लेफ़्ट में है, एक इसके नीचे है, और दो सामने है जो ये सेपरेशन पैड ब्लू वाला लगा है वहाँ पे। तो टोटल दो दो चार दो छः स्क्रू है। छः स्क्रू निकालने के बाद में राइट से पहले निकालिए और आराम से लेफ़्ट साइड से निकालिए, क्योंकि वहाँ पे जो ड्रम के ऊपर एक सॉफ्ट वाला जो रोलर होता है, स्पंज वाला रोलर, वो उसमें अटका हुआ रहता है, एक साइड में लॉक है पिकअप असेंबली का, तो उसको निकाल लीजिए आराम से। निकालने के बाद आपको क्या करना है, पिकअप वाला मैं अभी थोड़ा बताता हूँ आपको, बीच में ज़रा मैं मल्टी पेपर जो पिकअप करता है ना उसको थोड़ा बता देता हूँ आपको। देखिए ये गियर है ना टच नहीं होता है, और ये वाला लॉक है जो मैंने पॉइंट आउट किया है वहाँ पे अटक अटका रहता है, जो मेटल का है फ्रेम उसका। तो अगर मल्टी पेपर पिकअप कर रहा है आपका तो पहले पहले ये क्लच देख लीजिए, जो कि रिले बोलते हैं, कोई क्लच बोलता है। क्लच का क्या होता है ना, उसमें जो स्पंज लगा हुआ रहता है उसका जब स्पंज हट जाता है तो नीचे गम बचता है उसमें। तो गम जो बचता है वो क्या करता है ना, जो रिले होता है ऊपर नीचे होता है पिकअप के टाइम पे, कट कट की जो आवाज़ आती है वो है ना चिपक लेता है, जिसकी वजह से ना कंटिन्यू पेपर, ये रोलर है ना जो, ये कंटिन्यू चलते रहता है, जिससे आपका पेपर कंटिन्यू उठाएगा और फिर जैम कर देगा। क्योंकि पेपर सेंसर तो एक ही पेपर आउट करने के लिए उसमें रीडिंग सेट किया हुआ है, तो कंटिन्यू आएगा तो उसको लगेगा अरे यार पेपर जाम हो गया और तुरंत एरर हो जाएगा। तो उसके लिए क्या कीजिए, सबसे पहले ये रिले को निकाल लीजिए, एक स्क्रू लगा है इस पर, इसमें एक छोटी सी स्प्रिंग होती है, आराम से इसको रोलर को जब निकाल लें, एक स्क्रू निकाल लेंगे, उसके बाद रिले को निकालिए। रिले में साइड में एक स्प्रिंग है छोटी सी, उसको आराम से निकालिए। अपने साइड में देखिए, संभाल के निकालिए, कहीं ये गुम ना हो जाए। <laughs> ये देखिए हल्का हल्का ऐसा कुछ चिपकने के जैसा लगा है ना उस पर। तो क्या कीजिए, इस पर आप टेप भी मार सकते हैं या फिर उसको क्लीन करके कपड़ा लगा के फेविक्विक भी मार सकते हैं, दोनों भी। बस ये अप डाउन ऑटोमेटिकली होना चाहिए, इसमें कोई दिक्कत ना आए बस। तो ये मल्टी पेपर वाली प्रॉब्लम है ना आपकी सॉल्व हो जाएगी। ये देखिए ऐसे चलना चाहिए, कट कट यही आवाज़ आता है पेपर जब पिकअप करता है। उसके बाद इसको लगा दीजिए सेम। ओके, अब आते हैं गियर असेंबली पे, जो कि आपका पेपर ना पिकअप करने का प्रॉब्लम है मेन, जो कि मैंने आपको बताया। तो उसके लिए क्या करना है, छोटी सी एक पन्नी लीजिए, कोई हार्ड प्लास्टिक हो, छोटा सा टुकड़ा जो रहता है, ये आपको कॉस्मेटिक वाले शॉप पे मिल जाएगा, जो मैं दिखा रहा हूँ। वैसा सिमिलर भी मिलेगा तो भी ठीक है, हल्का पतला भी रहेगा तो भी ठीक है। तो अपने को यहाँ पे जहाँ पे मैं ये दिखा रहा हूँ, साफ्ट जो अंदर गया ना, अंदर ये जो बड़ा वाला गियर है जहाँ मेरे अंगूठे के पास जो मैं नचा रहा हूँ, इसके बीच में से स्प्रिंग के ऊपर से लगाना है। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, हल्का सा कट कीजिए और उसको ना हल्का सा रोलर टाइप के शेप में उसको हल्का सा बैंड कर लीजिए प्लायर की मदद से, ताकि वो आराम से अंदर उसमें बैठ जाए जहाँ पे अपने को फिट करना है। और फिट करने के बाद अपने को क्या करना है, एक फेविक्विक लीजिए, हल्का सा मिट्टी लीजिए थोड़ा सा, और उसके ऊपर ऐसा चिपका दीजिए ताकि वो प्लास्टिक है ना अपनी जगह से हटे नहीं और वहीं पे रहे और सेम प्रेशर के साथ में रहे। प्लास्टिक कैसा रहेगा देख लीजिए, ऐसी प्लास्टिक रहेगी। तो थोड़ा सा ये ले लीजिए, जान लीजिए ये जुगाड़ है ना एकदम रामबाण टाइप का है, दिक्कत नहीं आएगी फिर। फिर तीस चालीस हज़ार पेज, पचास हज़ार पेज आराम से निकाल देगा बिना कोई दिक्कत के। पेपर ना उठाने का एक और रीज़न होता है, अगर रोलर पूरा कंप्लीट रोटेट हो रहा है तब तब अपने को रोलर चेक करना पड़ेगा, क्योंकि रोलर जब घिस जाता है ना तब भी ये, ये स्लिप होने वाली दिक्कत आती है, हल्का सा पेपर खींच के ऊपर छोड़ देता है। लेकिन इस केस में पेपर आपका बिल्कुल भी उठाएगा नहीं, क्योंकि चलता ही नहीं है रोलर।
तो देखिए मैंने कैसे इसको बैंड किया है, एक पाइप के शेप में हल्का सा, और एकदम बढ़िया से इसको कट कर दीजिए। अब यूनिट को देखिए एकदम ऐसा इसको रखिए यहाँ पे, और यहाँ पे जो गैप है ना हल्का सा, उसी में इसको लगाना है, और थोड़ा सा अंदर और थोड़ा सा बाहर रखना है अपने को, आधा समझ लीजिए, आधा अंदर कर दीजिए और आधा बाहर। ये देखिए मैंने इसको दबा दिया पूरा, और लगाने के बाद में ना अपने को रोटेट करके देख लेना है कि असेंबली पूरा घूम रहा है कि नहीं। अगर रोटेट नहीं करेगा और पूरा जाम कर देंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, तब तो कुछ चलेगा ही नहीं, आवाज़ आएगी सिर्फ। ये लग गया, देखिए मैंने रोलर नचाया, रोलर बराबर से घूम रहा है। अब इसके ऊपर अपने को ना मट्टी रख के और वहाँ पे फेविक्विक मारना है। तो असेंबली को इस पोजीशन में रखिए जहाँ से रोलर के ऊपर फेविक्विक ना गिरे, खड़ा करके रखना है ऐसे सीधा ऊपर की तरफ, और ये जो गियर वाला हिस्सा है ना नीचे की तरफ रहेगा। देखिए पूरा साफ्ट है ना यहाँ से वहाँ तक घूम रहा है, तो मेन वही है। अब आते हैं इसको चिपकाने के प्रोसीजर पे। तो पहले थोड़ा सा मट्टी डाल दीजिए किनारे, एकदम हल्का सा एक चम्मच बना लीजिए पेपर का ऐसे, और उसके ऊपर प्लास्टिक के ऊपर रख दीजिए, और हल्का सा ना बॉडी में भी आना चाहिए, पूरा कवर हो जाना चाहिए। आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया से। और फिर उसके बाद में फेविक्विक गिरा दीजिए, मट्टी पे फेविक्विक गिरेगा तुरंत वो हार्ड हो जाएगा। फिर थोड़ा सा मट्टी डालिए और वापस फेविक्विक डालिए, पूरा कवर हो जाएगा। वापस से एक बार और फेविक्विक लगा दीजिए ताकि एकदम वो हिले डुले ना, एकदम जैम हो जाए, ताकि उस पर प्रेशर हमेशा बना के रखे और असेंबली को एकदम आगे की तरफ दबा के रखे, जिससे एक बार में भी कभी गियर छूटे ना पाए और आपका पेपर हमेशा हर बार पिकअप कर ले। थोड़ा सा इसको हवा दे दीजिएगा ताकि ये जल्दी सूख जाए, ठीक है। अब इसको रोटेट करके देख लीजिए, देखिए बराबर से पूरा से चल रहा है। अब अगर आपके पास सिलाई मशीन वाला अगर ऑयल है कुप्पी में, तो उसको थोड़ा सा यूज़ कर लीजिए, थोड़ा आवाज़ कम हो जाएगा। अगर इसमें असेंबली में से थोड़ा आवाज़ आता होगा तो जहाँ जहाँ इसमें होल बना हुआ है, मतलब जहाँ जहाँ भी अगर आप ऑयलिंग कर सकते हैं, जहाँ पेपर वेपर पे ना आए उतना आप कर सकते हैं। और इसको स्मूथली थोड़ा सा रोटेट करके रख लीजिए। देखिए मैं ऑयलिंग कहाँ कहाँ कर रहा हूँ, एकदम सेम ऐसे ही करना है।
और कहीं पे अगर ऑयल एक्स्ट्रा गिर गया तो उसको देखिए, जैसे मैंने पोंछा है वैसे इसको भी पोंछ लीजिए, आप क्लीन कर लीजिए। बस इसके बाद फिट कर देना है। और बैक साइड में जो दो सेंसर रहते हैं उसको भी साथ में देख लीजिएगा, क्योंकि जो ये नो प्रिंट CRTRIDGE और paper jam का जो error आता है वो इस असेंबली के बैक साइड में जो दो सेंसर होते हैं ना उन्हीं की वजह से आता है। तो एक वीडियो में आप काफ़ी कुछ सीख लिए हैं। एक पिकअप असेंबली का प्रॉब्लम जो पिकअप करता है वो, multiple paper का वो, और बैक साइड में जो सेंसर है जिससे कि एक से नो प्रिंट CRTRIDGE आता है और सेकंड वाले से paper jam का प्रॉब्लम आता है। अगर जो उसका साफ्ट रहता है पिकअप sensor का, उस पर अगर स्प्रिंग अपनी जगह पे नहीं रहेगी तब भी ये प्रॉब्लम आता है। और CRTRIDGE वाले में भी सेम कंडीशन है। अब आते हैं इसको वापस से रीअसेंबल करने के लिए। सबसे पहले लेफ़्ट साइड से हिस्से से लगाइएगा, क्योंकि जो मैंने बताया था आपको हल्का सा लॉक निकला हुआ रहता है, वो सबसे पहले बैठेगा इसमें फ्रेम में, फिर उसके बाद राइट साइड से। और मैं तो कहूँगा printer को उल्टा करके बिठाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि नीचे दो स्प्रिंग पे लगा रहता है प्लास्टिक, अप एंड डाउन में उसको ऊपर करके रखता है, वो मेन है। ये देखिए, अगर ऐसे लग जाएगा ना तो फिर आपका असेंबली अंदर जाने वाला नहीं है, तो इसको ध्यान दीजिए और अपने आप बैठ जाएगा अपनी जगह पे फिर। और स्क्रू के लिए पूरा देख लीजिए, एकदम क्लीन पूरा जगह दिख रहा है, मतलब कि आपका असेंबली पूरा बैठ गया है प्रॉपर एकदम। देखिए स्क्रू का आपको मैंने पूरा बता दिया है, टोटल दो, दो चार, दो छः स्क्रू है। सब स्क्रू लगा दीजिए, कोई स्क्रू छोड़िएगा मत, नहीं तो उससे आवाज़ भी आती है और अच्छे से काम भी नहीं करता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। कोई दिक्कत होगी तो कमेंट कीजिएगा, और एक रिक्वेस्ट है, थोड़ा व्हाट्सएप पे कम परेशान कीजिए। <laughs> मैं भी फील्ड पे रहता हूँ तो मैं उतनी जल्दी रिप्लाई नहीं कर पाता। कमेंट करेंगे तो मैं थोड़ी थोड़ी देर में देखते रहता हूँ, तो मैं रिप्लाई कर देता हूँ। ये पैक करने के बाद मैं वीडियो आप लोग के पास भेज अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि इसके बाद मैंने चेक किया था, हालांकि मैंने उसका वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मुझे पता है प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। आप लोग के ट्राई कीजिए, आपका हंड्रेड परसेंट पिकअप असेंबली का ये सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
तो चलता हूँ मैं, अभी कोई और वीडियो बनेगा तो फिर आप लोग के साथ शेयर करूँगा। लाइक और सब्सक्राइब, थोड़ा अच्छे अच्छे कमेंट्स दिया कीजिए और ऐसे हेल्पफुल वीडियो आप को मैं आपके लिए लाता रहूँगा, जिससे आपका प्रिंटर रिपेयरिंग का जो भी नॉलेज है थोड़ा अच्छा हो जाए। Thank you.